नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं हारिस सुल्तान का वीडियो है और इसका टाइटल है इंडिया जनरल इलेक्शंस, KYA MODI JI PHIR JEETAIN GAY? तो भाई comment करके आप बताएं भाई कि KYA MODI JI JEETENGE, KYA MODI JI जीत रहे हैं और अब की बार कितनी सीटें आ सकती हैं, जरूर बताएं। बाकी चलते हैं वीडियो में, देखते हैं कि हारिस भाई क्या कह रहे हैं।
ऑलराइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और जैसा कि आप लोग जानते हैं इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेटिक एक्सरसाइज जो कि वोट डालना होता है वो इस वक्त इंडिया में हो रही है और इसके रिजल्ट्स जो होंगे तकरीबन छः हफ्ते बाद, सेवन फेजेस हैं और फोर्थ ऑफ जून को ऐलान किया जाएगा। पंडिट्स ये कह रहे हैं कि इससे ज़्यादा प्रिडिक्टेबल रिजल्ट इंडिया की हिस्ट्री में आज तक कभी नहीं हुआ कि मोदी जी तीसरी टर्म के लिए भी जीत जाएंगे। अब इसके अंदर जो वाइड मार्जिन है between any other leader, namely जो हमारे कांग्रेस के राहुल गांधी जी हैं, और उनका मार्जिन जो है, जो सेकंड मोस्ट पॉपुलर लीडर है राहुल गांधी जी कांग्रेस के, ऑब्वियसली बहुत दूर है, उनका मार्जिन बहुत बड़ा है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी मोदी जी ने डेमोक्रेटिक प्रोसेस की धज्जियां उड़ा दी हैं, और I am not saying कि ऐसा हुआ है या नहीं हुआ, I am just simply saying कि जब हम देखते हैं किसी भी कंट्री में कि वहां पे सिर्फ वोट डलवाना ही डेमोक्रेसी नहीं होती, वो तो हिटलर भी करवाता था, स्टालिन भी करवाता था। स्टालिन से एक कोट मंसूब किया जाता है कि it doesn't matter के who votes, what matters is who counts the votes. Whether उसने ये कहा या नहीं कहा, लेकिन ये उसकी मेंटालिटी की अक्कासी जरूर करता है। अभी रिसेंटली पुतिन ने इलेक्शन करवाए, अपने बंदे खड़े करवा के, और जो उसकी असल जो उसकी ऑपोजिशन थी, जैसे अलेक्सी नवाल्नी थी, उसको जेल में फड़कवा दिया और अट्ठासी परसेंट वोट ले लिए। ना ये है एक बहुत वाइड मार्जिन। जो सेकंड मोस्ट पॉपुलर था उसको मेरे ख्याल को दो परसेंट वोट पड़े। तो इससे पता चलता है कि इस मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी नाम की भी नहीं है, सिर्फ वोट डलवा देना डेमोक्रेसी नहीं होता। जिस तरह नॉर्थ कोरिया अपने आप को डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोरिया भी बोलता है, अब नॉर्थ कोरिया को डेमोक्रेसी नहीं बोलता। तो जब हम देखते हैं कि इतना बड़ा गैप होता है तो इसका मतलब वहां पे कुछ ना कुछ गलत है, यहाँ पे सही तरीके से फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, जो अपोजिशन है उनको अपोजिशन करने की इजाजत नहीं है, वगैरह वगैरह। क्या यही लॉजिक हम इंडिया में अप्लाई कर सकते हैं? नो, ऑब्वियसली नो, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि बहुत सारी चीजें ये हुकूमत के अंदर चलता रहता है। आप अमेरिका में भी देख लें, आप यूके में देख लें, कितना कीचड़ उछाला जाता है एक दूसरे के ऊपर, लेकिन उछालने की इजाजत होती है। उसी तरह मेरा नहीं ख्याल कि आप जो क्रिटिक्स हैं इंडिया के वो ये कह सकते हैं कि यहाँ पे शैम इलेक्शंस हो रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, या ये कहना कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज को इरोड किया जा रहा है। I don't know, मैं इतना बड़ा एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं ये नहीं कह सकता, लेकिन just from a surface level इसको पुतिन से कंपेयर करना या ऐसे मुल्कों से कंपेयर करना जहां पे वाकई शैम इलेक्शंस होते हैं, ये एक बददयानती होगी। क्योंकि जो बहुत बड़े बड़े मोदी जी के क्रिटिक्स हैं उनको बोलने की इजाजत है। I know कि थोड़ी बहुत प्रेशर आता है ट्विटर के ऊपर, इलॉन मस्क ने भी कहा कि उसके ऊपर प्रेशर डाला जाता है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन be that as it may, जिस दिन ध्रुव राठी जैसे लोगों को या जुबेर जैसे लोगों को टोटली बैन कर दिया जाएगा, then I would say कि हाँ भाई कुछ गलत हो रहा है, लेकिन अभी ये कहा नहीं जा सकता। तो फिर क्वेश्चन है कि इतना बड़ा गैप क्यों है, क्यों ये नेक एंड नेक इलेक्शन हुए? मैं मुझे याद है कुछ लोगों से मैंने इंडियन जो एक्सपर्ट।
ये बहुत वैलिड पॉइंट है जो हारिस भाई ने उठाया है। आप इस बात को समझिए, चाहे ज़ुबैर हों, चाहे ध्रुव राठी हों, अजीत अंजुम हों, अभिसार शर्मा हों, राणा अयूब हों, आरफा खानम शेरवानी हों। देखिए, हो सकता है मेरे मत आपसे न मिलते हों या उनके मत बीजेपी के मत से न मिलते हों, तो जाहिर सी बात है डेमोक्रेसी में ऐसा होता है। जरूरी नहीं है मैं आपको क्रिटिसाइज करूंगा, बिल्कुल करूंगा, आपकी नीतियों पर करूंगा, मैं आपके हर बात पर सवाल उठाऊंगा, ये हमारा डेमोक्रेटिक राइट है। हाँ, प्रॉब्लम तब होगी जब इस डेमोक्रेटिक राइट को दबाने की कोशिश की जाएगी। देखिए, जनता बहुत समझदार है, ध्रुव राठी क्या बोल रहे हैं, आरफा खानम क्या बोल रही हैं, वो जनता सब समझती है कि क्या बोल रही है, कौन से एजेंडे के तहत बोला जा रहा है, क्या नहीं। वो जनता फैसला करेगी ना, जनता वोट देगी। लेकिन अगर मान लीजिए कि कहा जाए कि नहीं जी अजीत अंजुम का चैनल बंद कर दिया जाए, अभिसार शर्मा को नहीं बोलने दिया जाए, उनको उठा के जेल में डाल दिया जाए, उनको पकड़ के वो कर दिया जाए, चैनल की लाइन कट कर दी जाए, मतलब कहने का मेरा मतलब ये है कि आपकी जबान पर ताला लगा दिया जाए। फिलहाल ये अभी नहीं हुआ है, दो टर्म हो चुके हैं, तीसरा टर्म आएगा कि नहीं आएगा ये I don't know. Elections हो रहे हैं, देखिए मैं अभी वोट देके मैं आया हूँ, छब्बीस तारीख को हमारे यहाँ वोटिंग थी नोएडा में, तो मैं वोट देकर आया हूँ। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि यह फैसला हमारे वोटर्स को करना है कि तीसरा टर्म मोदी जी को देना है कि नहीं देना है। लेकिन जो भी विपक्ष है या जो आ, लोग मौजूदा सरकार के विरोध में हैं, या जब पुराने वाले लोग थे और ये सरकार विरोध में थी, तो इनको भी बोलने का पूरा मौका मिलता था। भाई जो कांग्रेस के विरोधी पत्रकार रहे हैं, बाकी लोग रहे हैं, वो, वो बोलते रहे हैं, मनमोहन सिंह को क्रिटिसाइज करते रहे। तो आज जो लोग मोदी जी के खिलाफ हैं या बीजेपी के खिलाफ हैं वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं, लेकिन उनका गला तो नहीं दबाया गया है ना अभी तक। ना उस समय जो बीजेपी के साथ खड़े थे लोग जो बोल रहे थे कांग्रेस के खिलाफ, उनका भी गला नहीं दबाया गया। देखिए, एक दो अपवाद हो सकते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल हर चीज हंड्रेड परसेंट सही होती है, एक ग्रे जोन भी होता है, उसमें बहुत सारे खेल चल रहे होते हैं, बहुत सारे गेम्स चल रहे होते हैं। पॉलिटिक्स है ना, पॉलिटिक्स है ही गेम, बिना गेम के, बिना षड्यंत्र के पॉलिटिक्स नहीं होती है। पॉलिटिक्स मतलब पावर, पावर मतलब सत्ता, और सत्ता के लिए तो सम्राट अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों का कत्ल भी कर दिया था, यह भी है। तो वो सारी चीजें हैं, लेकिन उसके बाद भी सामने वाली पार्टी को जबान पर जिप नहीं लगाई जा रही। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
उनसे वैसे बात की थी, यूट्यूबर्स हैं और कुछ आपके जो पॉलिटिकल पंडिट्स हैं, वो कहते थे नहीं यार इस दफा बीजेपी नहीं जीतेगी। यार अब, अब उससे कि क्या होगा अब से कोई बारह महीने में कि लोग मोदी जी से हट के राहुल गांधी जी की तरफ चले जाएंगे, तो ऑब्वियसली ऐसा कुछ भी नहीं था। और अभी हालांकि इलेक्शन के रिजल्ट आए नहीं है, लेकिन पहले से ही कहा जा रहा है, again I am not swaying anyone's opinion, I am just giving my opinion कि मुझे कैसे नजर आ रहा है एज एन आउटसाइडर। तो कुछ ऐसा नहीं हुआ। तो क्या वजह, क्या इसकी वजह यह है कि बहुत सारे इंडियंस जो हैं, इंडिया में भी वोकिज्म की बीमारी आई और जो हाँ, इंडिया का जो लेफ्ट है वो ज्यादा ओवरबोर्ड हो गया लेफ्टिज्म में और वोकिज्म में चला गया, जिसकी वजह से उन्होंने कुछ ऐसे इश्यूज को अनजस्टली हाईलाइट करना शुरू कर दिया जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था। जैसे हमने देखा वेस्ट में एक बहुत तेजी से लेफ्ट विंग गवर्नमेंट्स को उखाड़ के फेंका जा रहा है और जो कंजर्वेटिव साइड की बल्कि फार राइट की साइड की हैं वो उठ रही हैं। तो इंडिया में भी ऐसा ही कुछ हुआ, एक दो नंबर किस्म का महाज खड़ा किया गया। अब एक ग्रुप एक तरफ के लोगों को ज्यादा पेला गया, दूसरी तरफ के लोगों को ज्यादा फ्री हैंड दिया गया, जिसकी वजह से लोगों के अंदर गुस्सा आया। एंड ऑब्वियसली ये इतने बड़े स्केल पर ये चीजें जेनेरिकली नहीं होती या ऑर्गेनिकली भी नहीं होती, कुछ एक्टिविस्ट होते हैं, कुछ चीजों को उठाया जाता है। वो उठाना जाना जरूरी था बिकॉज अगर हमारे मुसलमान भाई इंडिया के हैं, मेजोरिटी पीसफुल है, लेकिन जो कल्चरली एक सेंटिमेंट मुसलमानों के अंदर डाला जाता है बचपन से कि पहले तुम मुसलमान हो फिर बाद में कुछ और हो, शरिया, नमाजें, अजानें, काफर से नफरत और ये ये सारी चीजें कल्चरली डाली जाती हैं। ऑल्दो सारे मुसलमान उस तरह बिहेव नहीं करते, लेकिन जब होलिस्टिकली कल्चरली एक चीज एम्बेडेड की जाती है, एक अच्छी चीज समझी जाती है, तो उसके कुछ रेपरकशंस होते हैं और उसके रेपरकशंस हमने इंडिया में देख ली, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग हैं इनके नॉट जस्ट इन इंडिया, पूरी दुनिया में कौन सा गोरे इस वक्त व्हाइट सुप्रीमेसिस्ट मुझे तो नहीं नजर आते जो इंडियन और चाइनीज को पेल रहे हो या हिंदुओं को पेल रहे हो। मुसलमानों का एक सर्टन बिहेवियर है जिससे लोग तंग आ जाते हैं। अगेन मैं नहीं कह रहा कि सारे मुसलमान ऐसा बिहेव करते हैं, लेकिन ये कल्चरल वैल्यूज हैं इस्लाम के अंदर एम्बेडेड है। हर मुसलमान के बचपन में कान में जब अजान डाली जाती है उसके उस वक्त से उसकी ब्रेन वॉशिंग शुरू हो जाती है कि तुम सबसे अच्छे हो, तुम मुसलमान हो, बाकी ये काफर हैं, ये गंदे लोग हैं, इनके साथ उठना बैठना नहीं है, इनके साथ इनकी चीजें नहीं अपनानी, ये तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, कुरान की जैसे आया था। तो उसकी वजह से एक फॉल्स सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी आती है जिसकी वजह से वो कॉन्फ्रंटेशन की तरफ जाते हैं। Again not all of them, ये कल्चर की मैं बात कर रहा हूँ, उसके अंदर से बहुत बड़ी परसेंटेज एक ऐसी होती है जो जहाद और काफर और इस तरह की चीजों पे यकीन रखती है, जिसके नतीजे में एक कल्चरल रिटेलिएशन आनी थी, पूरी दुनिया में इस वक्त आ रही है। ये एक बड़ा क्रिटिकल टाइम होगा अगर मोदी जी अगले पांच साल जीत जाते हैं और अगले पांच सालों में यूसीसी भी आएगा, क्या इस तरह की बातें आएंगी, क्या इसमें पता चलेगा कि क्या वाकई इंडिया डेमोक्रेसी से दूर हुआ है, जो मुझे नहीं लगता कि ऐसा हुआ है। और मेरा ख्याल से this will be his last term. I don't know how old he is, I think he is 70 plus maybe late
लेकिन अगर यूसीसी आएगा, यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा, तो इससे हम कैसे कह सकते हैं कि ये डेमोक्रेटिक नहीं है? भाई इससे बढ़िया डेमोक्रेटिक चीज और क्या हो सकती है? जो मतलब एक देश एक कानून, इस देश में रहने वाले हर किसी पर, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, जैन हो, ईसाई हो, एक कानून लगेगा। और इस कानून में कुछ ऐसा नहीं है कि किसी के रिलीजियस बिलीफ को खत्म कर दिया जाएगा, ये भी नहीं है।
तो इसमें कोई बुराई नहीं है और ये डिक्टेटरशिप तो नहीं कह सकते इसको। और मुझे एक बात बता दो, आज तक डिक्टेटरशिप वाला कौन सा काम हो गया है कि जबरन कोई चीज लाके थोप दी गई हो, बताइए।
तो मोदी जी अगर 65 से छोटे हैं तो फिर I think there is another term in him, depending on उस वक्त क्या होगा। लेकिन मुझे लगता है कि ये टर्म इनकी प्राइम मिनिस्टरशिप की सबसे क्रूशल होगी, क्योंकि इसके अंदर हमें रिवॉर्ड्स भी नजर आएंगे। हमें जो एक अक्सर प्रोपेगेंडा किया जाता है इकोनॉमी नीचे जा रही है, मैं तो जो इंटरनेशनल नंबर्स देखता हूँ तो उसमें तो यही नजर आता है कि इकोनॉमी इंडिया की बड़ी अच्छी जा रही है और प्रिडिक्टेड है 2050 तक जाके नंबर 2 पे आ जाएगी, सरपास कर जाएगी अमेरिका को। सो 2024 से लेके तकरीबन हम 2030 तक पहुंच जाएंगे, जब अगले इलेक्शन होंगे तो वो डिफरेंट दुनिया होगी, डिफरेंट बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी होंगी और ये वो प्राइम मिनिस्टरशिप है जो डिटरमिन करेगी कि इंडिया किस तरफ जाएगा। So I think everything will happen for good. मुझे नहीं लगता कि ये जितनी अलार्म बेल साउंड की जाती हैं कुछ ऐसा होगा, मुझे नहीं लगता। हाँ, कुछ नाखुश वाकयात ज़रूर होंगे, because obviously अगर फॉर एग्जांपल यूसीसी आता है तो एक कम्युनिटी है जिसको बड़ी प्रॉब्लम होती है। I know tribals के भी प्रॉब्लम्स हैं, ट्राइबल्स आर not urbanise, सो उनको इस कैटेगरी में डालना ठीक नहीं है। लेकिन जो अर्बनाइज लोग हैं उनके ऊपर अगर एक यूनिफॉर्म सिविल कोड लगाया जाता है, I think it will be good thing. लेकिन वहां पे कुछ ब्लो बैक भी आएगा, कुछ फाइट बैक भी होगी। और दूसरा जो हमारे खालिस्तान के लोग हैं उनके ऊपर भी सख्ती होगी और इसका भी इन 5 सालों में मुझे लगता है कि कोई ना कोई सोल्यूशन जरूर निकलेगा, हमें पता चलेगा कि इंडिया किस तरफ जा रहा है। और एज अ पाकिस्तानी कुछ ओवरचर्स हमारी हुकूमत ने दिखाए हैं कि हम इंडिया से इलेक्शनों के बाद इंडिया से अच्छा ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये वही हमेशा की घिसे पिटे जुमले हैं और ये वही बातें हैं जो हम बड़े अरसे से, मैं तो बड़ा ही ये सुनते हुए अमन की आशा तब शुरू हुई थी 98 में, तब से ये काम, ये आंख मिचोली सीसॉ चल रहा है, लुकन मिटी खेला जा रहा है और मुझे तो इसके कोई फ्रूट्स बेयर करते हुए नजर नहीं आए। सो I don't know, देखते हैं कि ये इंडिया और पाकिस्तान के हवाले से किस तरफ बात जाएगी। I hope, again hope तो की जा सकती है कि शायद हमारे पॉलिटिशियंस भी जाग जाएं। इस वक्त हुकूमत जो है वो पीएमएलएन की है, उनका हिस्टोरिकली ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है इंडिया के साथ, लेकिन कन्वर्सली क्या होता है उनका फिर जो हमारी जो ताकतवर हल्के हैं उनके साथ फड्डा शुरू हो जाता। अब फिर वही होगा अगर ऐसा होगा, क्योंकि ये वाले जो हमारे माई बाप हैं ये कोई इतने अच्छे ख्यालात इंडिया के बारे में नहीं रखते। लेकिन कुछ खबरें आ रही हैं कि वो मौलवियों के ऊपर थोड़ा सख्ती करने के मूड में है। जो बाजवा साहब थे वो इंडिया से अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते थे, लेकिन उस वक्त हमारे खान साहब जो थे वो वो हमें हीरो बन रहे थे। तो I don't know ये बात कहाँ पे जाएगी। खैर 5 साल बहुत लंबा अरसा, बड़ी चीजें ऊपर नीचे होती हैं। इस दफा डिफरेंस ये है, वो अमित शाह ने जो भी स्पीच भी की है कि कांग्रेस के जमाने में पाकिस्तान ये दहशतगर्दी करता रहता था, लेकिन वो फिर दोबारा से बिजनेस एज यूजुअल की तरफ बात चली जाती थी। लेकिन जब से पुलवामा हुआ उसके बाद से इंडिया ने कहा हमने तुमसे बात नहीं करनी। इस वक्त इंडिया है ऐसा जो कहता है हमने आपसे बात नहीं करनी। खान साहब ने कहा था मोदी मेरा फोन नहीं उठाता। <laughs> So there is a bit of arrogance from Indian side and I think it's good, लेकिन इवेंचुअली ये जो आइस है उसको थॉ होना पड़ेगा। और अगेन सिंसेरिटी के साथ अगर पाकिस्तान अपनी सिंसेरिटी शो कर देता है then I think eventually India should talk to Pakistan. अगर इंडिया को ये यकीन हो कि अब ये सिंसियर है, और ये सिंसेरिटी का क्वेश्चन मार्क बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि हमारी जो डेमोक्रेटिक पावर्स हैं और जो दूसरे अस्करी पावर्स हैं वो एक पेज पर नहीं होते। जब एक पेज पे होते हैं तो फिर कुछ और होता है। तो एनीवे, ये मैंने सोचा कि थोड़ा सा इलेक्शन के ऊपर भी बात कर लूं। I have good hopes for it. I think if Modi ji wins, I think it's a good thing, it's a good wake up call for the leftist circles कि अपने अंदर थोड़ी सी, अ, कोई बैलेंस लाएं अपने अंदर। ये जो आपकी जो पॉलिसी है, और ये सिर्फ कांग्रेस की प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको फिर बता दूं, पूरी दुनिया में जो लेफ्ट विंग की जो पार्टीज हैं उनको यही प्रॉब्लम हो रही है। वाई? क्योंकि उन्होंने डायग्नोसिस ठीक नहीं किया, जिसकी वजह से वो सोल्यूशन ठीक नहीं देते। एक तरफ बेंडिंग ओवर बैकवर्ड्स है, दूसरी तरफ अपने जो नेटिव्स हैं उनके ऊपर ज्यादा सख्ती है, जिसकी वजह से लोग तंग आ रहे हैं। तो, तो आई थिंक ये एक वेकअप कॉल होगी। अगर दू-, अगले 2029 में कांग्रेस ने इलेक्शन जीतने होंगे तो उनको अपनी पॉलिसीज में एक मेजर चेंज लाना पड़ेगा। तो ये बात मैंने आपसे करनी थी। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, नीचे कमेंट्स में अपने ख्यालात के इजहार जरूर करें। और आपको क्या लगता है कि आप वाकई मोदी जी आ रहे हैं तीसरी दफा भी? अब तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक साइंस ऑफिस।
चलिए दोस्तों वीडियो खत्म हो गया, तो आप ज़रूर बताएं comment करके, आप भी भाई बताइए वीडियो में comment करके क्या आपको लगता है कि मोदी जी आ रहे हैं। अ, लगने को कुछ भी हो सकता है, मुझे भी लग रहा है कि मोदी जी आ रहे हैं थर्ड टर्म, मुझे भी ऐसा लगता है, अ, लेकिन वो तो रिजल्ट से ही क्लियर होगा। ये मेरा एक तरह से कहूँ कि, अ, क्या कहें उसको, क्या कहते हैं, अ, आकलन है, बाकी तो रिजल्ट ही सही चीज़ बताएंगी। दूसरी चीज़ मैं, अ, बात करना चाहता हूँ कि रिजल्ट चाहे जो भी हो, जैसा भी हो, मुझे लगता है कि देश कैसे चलेगा या कैसे चलना चाहिए ये तय करने वाली होती है जनता। अगर मेजोरिटी ऑफ जनता, देखिए वोट किस लिए कराए जाते हैं, मतदान किस लिए होता है, सही और गलत की बात नहीं है। मतदान ये होता है कि कोई एक चीज है उस पे सबसे ज्यादा लोग सहमत हैं कि नहीं है। अगर उस एक चीज पे ज्यादा लोग सहमत हैं और कम लोग असहमत हैं तो सहमत लोगों की बात मानी जाएगी। वोटिंग दैट इज डेमोक्रेसी। लेकिन इसका मतलब यह नहीं हुआ कि जो लोग असहमत हैं वो गलत हैं और जो जिन्होंने ज्यादातर वोट दिया है वो सही हैं। लेकिन आजकल लोग इसको ऐसे देखते हैं कि वो गलत हैं और ये सही है। नहीं, ऐसा नहीं देखना चाहिए। असहमति अपनी जगह है, ये जरूर नहीं कि मैं आपकी हर बात से सहमत हूं। तीसरी चीज मैं कहना चाहता हूं कि देखिए ये डेमोक्रेसी है और ये एक सेकुलर देश की पहचान है हमारी। एक बार वाजपेयी जी ने कहा था, उनसे जावेद अख्तर ने सवाल पूछा था। अच्छा एक काम करता हूं, मैं सुनवा ही देता हूं, पहले वो सुन लीजिए।
बीजेपी की शायद नीयत हो कि वो सेकुलर ही सिस्टम रखेगी, लेकिन पावर हासिल करने के लिए जिन तत्वों को और जिन एलिमेंट्स को उसने अनलीश किया है, क्या वो उसे एक सेकुलर समाज बनाने की इजाज़त देंगे?
देखिए, भारत सेक्युलर है तो बीजेपी या आरएसएस की वजह से नहीं है।
उसके बावजूद
जी हाँ,
शक।
और बयासी फीसदी हिंदू हैं और ये हिंदू के सोचने का तरीका है। हिंदू एक किताब से जुड़ा हुआ नहीं है, हिंदू एक पैगंबर से जुड़ा हुआ नहीं है। जो ईश्वर को नहीं मानता वो भी हिंदू है और ये हमारी संस्कृति का हिस्सा है।
सुना आपने वाजपेयी जी का जवाब? ये देश इसलिए सेकुलर है क्योंकि यहां पे मेजोरिटी हिंदुओं की है। अब मैं इसका सबसे बड़ा एग्जांपल देता हूं। तमिलनाडु से जो वहां के, अब नाम भी नहीं लेना चाहता मैं उस आदमी का, उसने कहा कि सनातन धर्म डेंगू मलेरिया है और इसको हम खत्म कर देंगे, खात्मा कर देंगे, हम इसका इरेडिकेट कर देंगे। आप हिंदुओं के खिलाफ जेनोसाइड को जेनोसाइड करने को कह रहे हो, लेकिन उसके बाद भी हिंदू भड़का। हाँ, विरोध हुए, प्रोटेस्ट हुआ, लेकिन वो वायलेंट नहीं हुआ। अब आप इस चीज को मुसलमानों पर ही लागू कर दो। अगर किसी ने इस्लाम पर यह बात कह दी होती, आप समझ रहे हो कि वायलेंस कितनी होती या हो सकती थी। मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि क्यों वाजपेयी जी ने बात कही थी कि इस देश में मेजोरिटी हिंदू है इसलिए देश सेकुलर है। हमने तो उसको कुछ नहीं कहा, प्रोटेस्ट किया, अपना विरोध दर्ज कराया, लेकिन ऐसा तो नहीं कि हम खतरा बन गए उसकी जान के लिए, नहीं है। हम बहुत टॉलरेंट लोग हैं, सहनशील लोग हैं। लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं कि अगर सहनशीलता एक लेवल तक है उसके बाद सहनशीलता नहीं रहती, वो टूट जाती है। तो हर कम्युनिटी को यह समझना चाहिए, वो चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे सिख हो, चाहे जैन हो, हर कम्युनिटी को यह समझना चाहिए कि हमें साथ रहना है तो सहनशील बनना पड़ेगा, टॉलरेंट बनना पड़ेगा। अगर आप जिद पकड़ेंगे बाकी लोग भी जिद पकड़ लेंगे, फिर किसी का भला नहीं होने वाला, ना देश का, ना आपका, ना आपकी कम्युनिटी का। एक दूसरे का ख्याल करिए, एक दूसरे को रेस्पेक्ट दीजिए, एक दूसरे के रिलीजन का सम्मान कीजिए। लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि मैं सामने वाले के धर्म को नीचा दिखा दूं और मेरे ऊपर कोई सवाल ना उठाए, मेरे धर्म के ऊपर, नामुमकिन है ये। तो ये हम सबको समझ, बहुत बेसिक रूल है, इज्जत देंगे तो इज्जत मिलेगी। चौथी बात इलेक्शन की। ध्रुव राठी ने वीडियो बनाया कि जी डिक्टेटर डिक्टेटर डिक्टेटर, साबित तो करो डिक्टेटर। और अगर आपको लगता है कि डिक्टेटर ही है तो भाई चुन के आ रहा है ना बंदा, वो, वो बंदा चुन के आ रहा है ना, उस डिक्टेटर को भारत की जनता ने चुना है ना, वो खुद से तो आगे बैठ नहीं गया।
अगर आप कह रहे हो कि तानाशाह है तो भैया वोटिंग के प्रोसेस से आया वो बंदा, अभी भी वोट डाले जाना है। अगर वो थर्ड टर्म चुना जाता है तो एक वोटिंग के प्रोसेस से आएगा, एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस से आएगा। बाकी आप उसमें सवाल उठाते रहिए। तो अगर आप उसे डिक्टेटर कहते हैं तो आप इस देश की जनता द्वारा दिए गए मत का, मत को आप कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि जिन लोगों ने उन्हें वोट दिया, वोट देकर ज्यादातर लोगों ने बहुमत दिलाया, वो सब डिक्टेटर हैं। आप पूरे देश में एक बहुमत को डिक्टेटर घोषित, घोषित करने पर लगे हैं। तो देखिए, दुनिया भी बेवकूफ नहीं है और जनता भी बेवकूफ नहीं है। जनता जानती है कि उसे क्या करना है और जनता का फैसला जब रिजल्ट्स आएंगे चुनाव के तो आपको नजर आ जाएगा कि जनता ने क्या किया। बाकी comment करके आप बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।